नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे Pichhe Pada panchak, जो कि bankelal के कॉमिक्स है और इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को 25 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। ठीक उसी क्षण bankelal घोड़ा दौड़ाता हुआ वहां आ पहुंचा। बचाओ बचाओ चेतक, ये सब लोग बचाओ बचाओ क्यों चिल्ला रहे हैं और इन सब के हाथ में तो अचार के मर्तबान भी हैं। क्यों भैया, तुम लोग बचाओ बचाओ क्यों चीख रहे हो? अकाल मृत्यु से बचने के लिए हम लोग यहाँ मृतुब्बा देवी को अचार चढ़ाते हैं, किंतु राजा को अचार चढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि उनके पास स्वर्णिम रत्न है। राजा चपड़गंजू और उसकी पुत्री हमारे महाराज के हाथ हाथ से अचार छीन कर ले गए हैं। हमारे महाराज अकेले ही शत्रुओं के पीछे चले गए हैं, उनके प्राण संकट में है। ये सुनते ही bankelal ने अपना घोड़ा भी उसी दिशा में उसी दिशा में दौड़ा दिया। भाग चेतक, हमें अचार राजा ही देगा, उसे बचाना होगा। राजा स्वर्ण सिंह शत्रुओं का पीछा करते हुए अपनी सीमा से बाहर आ गए। तब राजा, अचार का मर्तबान मुझे वापस दे दे। राजा स्वर्ण सिंह, वो देखो, तुम्हारा अचार हमारे खेमे में उपस्थित सैनिक और मेरी पुत्री परोठे के साथ खाएंगे। अब भी समय है महाराज, मुझसे विवाह कर लो। नहीं। दोनों राजाओं की तलवारें आपस में भिड़ गई। खनाक, ओह मेरी तलवार। फिर इससे पूर्व की राजा चपड़गंजू तलवार के प्रहार से राजा स्वर्ण सिंह की गर्दन काट देता। सड़क। अगले ही पल bankelal ने फंदा फेंककर राजकुमारी के हाथ से खींच लिया अचार का मर्तबान भी। घबराइए नहीं महाराज, और अचार की चिंता छोड़कर जान बचाइए। मेरा नाम bankelal है और ये मेरा घोड़ा चेतक। चेतक तो भी भाग। अरे पकड़ो उन्हें। क्रोधित हो राजकुमारी अखियां मिलाओ ने तीन भाले एक साथ शत्रुओं की ओर उछाल फेंके। साएं साएं, भालू देवता के ये दिव्य भाले शत्रुओं का अंत किए बिना वापस नहीं लौटते। दिव्य भाले bankelal एवं राजा स्वर्ण सिंह के पीछे लग गए। bankelal, तीन भाले हमारा अंत करने के लिए हमारे पीछे आ रहे हैं। क्या? मगर तीन क्यों? ये तीन भाले हमें मारने के लिए हमारा पीछा भी कर रहे हैं। अवश्य ही ये दिव्य भाले हैं और हमारा अंत करके ही रहेंगे। अभी तक हमने खसमानुखानी को अचार और पराठे नहीं खिलाए हैं, अतः ये भाले हमें मार भी सकते हैं। चेतक, हुनप्पा दकी होऊंगा। चेतक कमबख्त आगे क्यों नहीं देखा? धाड़। आह। भाले इधर उधर झाड़ियों में जाकर गिरे। आह, हुन अप्पा दा कुछ नहीं हो सकता। भालों ने झाड़ियों में छुपे शेर को मार डाला, किंतु ये तो हमें मारने आ रहे थे। पिताश्री मेरे रहते भाला आ पिताश्री मेरे रहते भला उन भालों की क्या बिसात थी जो आपको आकर लगते। छैला तुम? हाँ, आपने पुकारा और हम चले आए। इस कमबख्त को मेरे संकट में फंसे होने की सूचना किस प्रकार मिल जाती है? भाले राजकुमारी के शत्रुओं का अंत करके ही लौटने थे। भाले वापस लौट रहे हैं क्योंकि सिंह तो सभी के शत्रु होते हैं। देखते ही देखते छैला भी गायब हो गया, तो फिर मैं भी चलता हूँ। राज्य में वापस पहुंचने के बाद बांके ने अचार का मर्तबान वापस राजा स्वर्ण सिंह को सौंप दिया। तुमने मेरे प्राण बचाए हैं, बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? मुझे एक मर्तबान अचार और कुछ परोठे की आवश्यकता है। bankelal, ये लो अचार का भरा मर्तबान और परोठे। bankelal ने अचार परोठे मृतुब्बा देवी के मंदिर में चढ़ा दिए। मृतुब्बा देवी को अचार एवं परोठे की भेंट स्वीकार हो। तभी bankelal, तेरी ये भेंट मैं स्वीकार नहीं करूंगी, मैं तुमसे रुष्ट हूँ। मंदिर का घंटा तेरे सिर पर गिरने से तेरी तुरंत मृत्यु हो जाएगी। मगर क्यों? क्योंकि तूने राजा स्वर्ण सिंह के प्राण बचाए हैं। वो तो मैंने अचार और परोठे उससे प्राप्त करने के लिए ऐसा किया है। <laughs> bankelal, तुम्हें पता नहीं है कि राजा की मृत्यु की घड़ी तो कब की आ चुकी है, किंतु राजा स्वयं को अभी तक बचाए हुए है और मुझे यमराज श्री के हर रोज डांट खानी पड़ती है। मैं कुछ समझा नहीं, यदि राजा की मृत्यु की घड़ी आ चुकी है तो फिर वो अभी तक कैसे बचा हुआ है? स्वर्णिम रत्न के कारण जब तक वो रत्न राजा के अधिकार में रहेगा तब तक मैं उसे मार नहीं सकती। स्वर्णिम रत्न राजा के प्राणों की रक्षा केवल उसके राज्य की सीमा में ही कर सकता है। आज वो भूलवश अपनी सीमा के बाहर चला आया था, किंतु तुम्हारे कारण वो बच निकला, अन्यथा आज उसे मृत्यु आ चुकी होती। यदि ऐसी बात है तो मुझे एक अवसर दो, मैं उससे स्वर्णिम रत्न प्राप्त कर लूँगा। तब तुम सरलता से उसका अंत कर सकती हो, क्योंकि तुम जानती हो कि उस रत्न की मुझे भी आवश्यकता है। ये इतना सरल नहीं है। राजा ने स्वर्णिम रत्न को कहीं सुरक्षित रख छोड़ा है। वो ना तो तुम्हें उस स्थान के विषय में बताएगा और ना ही रत्न देगा। ये कार्य तुम मुझ पर छोड़ दो, तुम केवल अचार परोठे की ये भेंट स्वीकार करो। ठीक है, मैं तेरी ये भेंट स्वीकार करती हूँ। bankelal तुरंत पहुंचा राजा के पास। आओ bankelal, अब तुम मेरे अतिथि हो, रथ पर सवार हो जाओ, तुम्हारे घोड़े को मेरे सैनिक ले आएंगे। अवश्य महाराज। bankelal ने घोड़े चेतक की काठी के नीचे से सत्य रत्न निकाल लिया। इस रत्न को मैंने अपने पास नहीं रखा, अन्यथा मुझे हर समय सत्य ही बोलना पड़ता, जबकि मेरा गुजारा झूठ बोले बिना नहीं चलता।
इस रत्न की मदद से, इस रत्न की मदद से राजा सत्य बोलेगा और सत्य के सिवाय कुछ नहीं बोलेगा। तब महाराज मुझे अतिथि बनाने से पहले ये भेंट स्वीकार करे। वाह, ये तो बहुत सुंदर रत्न है। ये तो उस सुंदर रत्न के सम्मुख कुछ भी नहीं है महाराज, जैसा आपके पास है, अर्थात स्वर्णिम रत्न। हाँ bankelal, ये स्वर्णिम रत्न से भी सुंदर नहीं है। हाँ bankelal, ये स्वर्णिम रत्न से तो सुंदर नहीं है। आपने उस रत्न को कहाँ रखा है? स्वर्णिम रत्न मेरे स्वर्णिम भविष्य का प्रतीक है। मैंने उसे अपने सिरहाने की रुई में रखा है। उसी समय कहीं पर आहा, सिरहाने के रुई में, पता चल गया, पता चल गया। हे जल तर्पण, वापस जल में जा। फूटी किस्मत को भी स्वर्णिम बना देने वाला स्वर्णिम रत्न राजा स्वर्ण सिंह के पास है। ये पता लगाने के बाद मैं कई दिनों से इसी ताक में था कि कब राजा उस रत्न के विषय में किसी से बात करे या उसे गुप्त स्थान से निकाल कर देखे, ताकि मुझे स्वर्णिम रत्न के स्थान के विषय में पता चल जाए। अब मुझे स्वर्णिम रत्न प्राप्त करने से कोई नहीं रोक सकता। तभी आ, ओ, थोड़ा सा प्रसन्न होते ही मेरी किस्मत फूट गई और आकाश से गिरी बिजली से टूटकर ये वृक्ष मेरे ऊपर आ गिरा। मैं जब भी थोड़ा सा भी प्रसन्न होता हूँ तो मेरी किस्मत फूट जाती है और मुझ पर संकट टूटते हैं। इसलिए मेरे माता-पिता ने मेरा नाम भी फूटी किस्मत रख दिया। ओह, शिकार सामने ही है, आ जाओ बच्चों। अजी थोड़ा सा दिमाग से काम लो, राक्षस है, जान ले लेगा। बिल्लो रानी कहो तो अपनी जान दे दूं। <laughs> अरे समझा कर, वो राक्षस है तो क्या हुआ, ये तो वृक्ष के नीचे दबा हुआ है। डरो नहीं बच्चों, टूट पड़ो इस पर। ओ सिंह परिवार, ये तो मुझे ही खाने आ रहे हैं। राक्षस फूटी किस्मत किसी तरह वृक्ष के नीचे से निकला और उसे सिंह परिवार की तरफ उछाल फेंका। आह, कभी कोई काम ठीक से मत करना। एक हिरन तो पकड़ा नहीं गया, राक्षस मारने चले हैं। मैं तो तुमसे विवाह करके पछताई। पिताश्री शेर होकर पिट गए, शेर का नाम पूरा ही मिट्टी में मिलाए दियो। अब मेरी किस्मत फूटी नहीं रहेगी, क्योंकि अब मुझे पता लग गया है कि स्वर्णिम रत्न राजा स्वर्ण सिंह के कक्ष में उसके सिरहाने के रुई में रखा है। <laughs> अब ज़्यादा खुश मत हो, वरना फिर फूट जाएगी किस्मत। अब तुम्हारी बाजुओं में दम है तो राक्षस की तरह उठाकर वृक्ष को, अब तुम्हारी बाजुओं में दम है तो राक्षस की तरह उठाकर फेंको वृक्ष को। आह! राक्षस गद्दा लेकर महल में पहुंचा और राक्षस आ गया। भागो धाड़। आह!
कड़ाक, आज मुझे कोई नहीं रोक सकता। कई रा, कई राक्षस मिलकर भी राक्षस फूटी किस्मत का रास्ता नहीं रोक सके। राक्षस आ गया, भागो, धाड़। राजा स्वर्ण सिंह bankelal के साथ महल में आ पहुंचा। महाराज, गजब हो गया। राक्षस फूटी किस्मत सिरहाने को उधेड़ कर स्वर्णिम रत्न ले गया। अब आप रात को सिर के नीचे क्या रखेंगे? <laughs> क्या? राक्षस राक्षस से रत्न वापस लाना होगा। वो रत्न लेने ही तो मैं यहाँ आया हूँ। स्वर्णिम रत्न का मिलना आवश्यक है। मैं राक्षस की खोज में जाता हूँ। <laughs> ये bankelal क्या कह रहा था? वो रत्न लेने ही यहाँ आया था। मुझे भी उसके पीछे जाना होगा, क्योंकि यदि bankelal स्वर्णिम रत्न प्राप्त करने में सफल हो गया तो फिर मेरा क्या होगा? राक्षस फूटी किस्मत आज बेहद प्रसन्न था। आखिर मुझे स्वर्णिम रत्न प्राप्त हो ही गया। अरे वाह, प्रसन्न होने पर भी मेरी किस्मत नहीं फूटी, अर्थात मुझ पर कोई संकट नहीं टूटा। संकट टूटने ही वाला है। प्रसन्नता के आवे, आवेग में भागे जाते राक्षस फूटी किस्मत को शिकारियों द्वारा खोदा गया वो गड्ढा भी दिखाई नहीं पड़ा। आह, घास फूस से ढका गड्ढा। अरे ये तो वही राक्षस है जो वृक्ष के नीचे दबा हुआ था। अब ये हमें अपना भोजन बनाने के लिए गड्ढे में भी आ गया। अजी कुछ करो। जब देखो मेरी इज्जत का कचरा करती रहती है। आज दिखा ही देता हूँ तुझे। कर। राक्षस ने भी सिंह को उठाकर पटक मारा। अब मेरी किस्मत फूटी नहीं रही जो तुम मुझे मारकर खाने की फिराक में है। अजी मैंने कहा लानत है। <laughs> ये बात। ओह, ये तो फिर मुझ पर झपट रहा है। राक्षस फूटी किस्मत ने सिंह को पुनः पटक मारा। धाड़। अजी मैंने कहा डूब मरो चुल्लू भर पानी में। कर। bankelal भी उस गड्ढे पर आ पहुंचा। ओह चेतक, राक्षस के प्राण खतरे में हैं। ये राक्षस है तो क्या हुआ, इसकी तिक्का बोटी तो मैं करके रहूंगा। bankelal, तू यहाँ क्या कर रहा है? मृत्यु, तुम यहाँ क्या कर रही हो? गड्ढे में राक्षस फूटी किस्मत है। एक सांप के कारण ये जब भी प्रसन्न होता था तो इस पर संकट टूटता था। स्वर्णिम रत्न मानव के लिए तो हितकारी है, किंतु दैत्य दानों के लिए अहितकारी, अर्थात उल्टे प्रभाव वाला। अब तो इस पर जल्दी जल्दी मृत्युकारी संकट टूटेंगे। अजी मैंने कहा वो चूड़ियाँ पहन लो जो मानव की स्त्रियां पहनती है। अगर राक्षस तुम्हारे हाथों मारा गया तो फिर स्वर्णिम रत्न का क्या होगा? स्वर्णिम रत्न मरने वाले के साथ ही गायब हो जाएगा। नहीं, स्वर्णिम रत्न तो मुझे चाहिए। यदि रत्न राक्षस के साथ ही गायब हो गया तो राजा स्वर्ण सिंह को तो राजा स्वर्ण सिंह का तो मुझे पता नहीं, किंतु मैं तुम्हारे हाथों अवश्य ही मारा जाऊंगा।
<laughs> हाँ वो तो है, रत्न के गायब होते ही राजा को भी मैं मार डालूंगी। bankelal ने चेतक की पीठ से धनुष बाण उतारा और मैं राक्षस को मरने नहीं दूंगा। मरो दुष्टो साएं। bankelal, तूने राक्षस को मेरे हाथों से बचाकर मुझे पुनः क्रोधित कर दिया है, अब तू नहीं बचेगा। तुमने मुझे वचन दिया था कि मृत्यु देवी की अचार चढ़ाने पर तुम यज्ञ पूर्ण होने तक मेरा बाल विवाह का नहीं करोगी। तब bankelal ने लताओं की रस्सी बनाकर गड्ढे में फेंकी। राक्षस फूटी किस्मत, ये लो, इसे पकड़कर ऊपर आ जाओ। ठीक है, इस बार तो तूने राक्षस को बचा लिया, किंतु अगली बार ये नहीं बचेगा। मृत्यु राक्षस फूटी किस्मत को दिखाई नहीं पड़ रही थी। राक्षस भाई, तुम जो रत्न राजा स्वर्ण सिंह के महल से चुरा कर भागे हो वो मुझे दे दो, क्योंकि उसके कारण मृत्यु तुम्हारी शत्रु बन गई है। तुम झूठ बोल रहे हो। मैंने तो सुना है कि राजा की मृत्यु इसी रत्न के कारण टली हुई है। हाँ, किंतु ये रत्न तुम पर प्रभावी नहीं है। मेरी बात का प्रमाण है अभी अभी तुम तुम्हारा गड्ढे में गिरकर मृत्यु के चंगुल में फंसना। यदि मैं समय रहते सिंहों को ना मार देता तो वो तुम्हें खा जाते। वो रत्न मानव और राक्षसों पर अलग अलग प्रभाव उत्पन्न करता है। अभी भी समय है, रत्न मुझे दे दो। ये झूठ कह रहा है, उसे रत्न मत देना। ओह राजा स्वर्ण सिंह, राक्षस भाई, मैं तुम्हें इस रत्न का प्रहरी बनाता हूँ, जिससे कि मेरे प्राण तो बचे ही रहेंगे, जिससे कि मेरे प्राण तो बचे ही रहेंगे, तुम्हारे भी प्राणों का संकट टल जाएगा। वास्तव में bankelal छल से वो रत्न मुझसे प्राप्त करके मेरे और तुम्हारे प्राण संकट में डालना चाहता है। रत्न उसे हरगिज मत देना। राजा अपने प्राण बचाने के लिए झूठ बोल रहा है। ओह, अब ये कमबख्त सत्य भी नहीं बोलेगा, क्योंकि सत्य रत्न मैंने इसे तुरंत ही ये कहकर वापस ले लिया था कि स्वर्णिम रत्न सत्य रत्न का स्वामी एक होने पर दोन, दोनों रत्नों का फल अनिष्टकारी होता है। राक्षस भाई, इसके कहने में मत आओ, ये अपने प्राण बचाने के लिए ऐसा कह रहा है, क्योंकि इस रत्न के कारण ही इसके प्राण अभी तक मृत्यु के चंगुल में से बचे हुए हैं। मुझे तो ये पता है कि मेरे प्राण स्वर्णिम के कारण ही बचे हैं। धाड़ और जो कोई भी मुझसे ये रत्न छीनने का प्रयास करेगा, मैं उसे मैं उसे जीवित नहीं छोड़ूंगा। ओह, मुझमें तो और ताकत आ गई है। धड़। राक्षस राक्षस तो चला गया। अच्छा bankelal, अब मैं भी चलता हूँ, क्योंकि अब स्वर्णिम रत्न राक्षस के पास सुरक्षित रहेगा और यहाँ वृक्ष के नीचे दबा होने के कारण तुझे भी वन्य प्राणी शीघ्र ही अपना आहार बना लेंगे। अरे कोई बचाओ, इस बार मैं टहनी के नीचे नहीं दबा हूँ।
सहसा bankelal को कुछ स्मरण हो आया। स्वामी, अब क्या होगा? कोई वन्य प्राणी आ गया तो? हिन, घबरा मत चेतक, इससे पूर्व की कोई वन्य प्राणी इधर आ निकले, मैं स्वयं ही इस वृक्ष के नीचे से निकल आऊंगा। देखा? <laughs> वृक्ष के नीचे गड्ढेनुमा इतना स्थान बचा हुआ था कि बिना वृक्ष हटाए मैं सरलता से सरक कर इसके नीचे से बाहर निकल आया, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आम का अचार मृत्युम्बा देवी को चढ़ाने के पश्चात अभी मृत्यु मुझ पर घातक प्रहार नहीं करेगी। चल चेतक, राक्षस के पीछे चल, उससे रत्न प्राप्त करना बहुत आवश्यक है। bankelal कुछ ही दूर पहुंचा होगा कि आ, देखा राक्षस भाई, मैंने कहा था ना कि तुम पर मृत्यु का योग प्रबल हो गया है, अन्यथा ये नरभक्षी वृक्ष तुम्हें ना जकड़ता। इस वृक्ष को काट कर मैं तुम्हें अभी इस संकट से बचाता हूँ, आ, क्योंकि मुझे इस वृक्ष से मृत्यु का भय नहीं है। मेरे नीचे लगा मेरे शिकारों की हड्डियों का ढेर देखकर कोई मेरे निकट आने का साहस नहीं करता, अतः मुझ पर कोई कुल्हाड़ी चलाने की भी तो सोच भी नहीं सकता, जबकि मेरी मृत्यु कुल्हाड़ी के एक ही वार से होनी थी। <laughs> देखा राक्षस भाई, मृत्यु बार बार तुम पर अपना वार कर रही है। हाँ वो तो ठीक है, किंतु मैं स्वर्णिम रत्न के कारण बच गया। तुम समझते क्यों नहीं? तुम स्वर्णिम रत्न के कारण बचे नहीं रहे, बल्कि बार बार मृत्यु के चुंगल में फंस रहे हो, ऐसा तुम समझते हो। सहसा राक्षस ने bankelal को एक दूसरे वृक्ष की शाखाओं में उछाल फेंका। यहाँ ऐसे कई नरभक्षी वृक्ष हैं जो तेरा रक्त चूस जाएंगे। आह, ये क्या किया मैंने? तो मैंने तो तेरी जान बचाई है दुष्ट। अवश्य बचाई है, किंतु अपने स्वार्थ के लिए। अरे इस वृक्ष ने तो मुझे जकड़ लिया, होना पदा की होगा। एकाएकी वृक्ष ने स्वयं ही bankelal को छोड़ दिया। ओह, मैं छूट गया। पिताश्री, मैंने आपको छुड़ाया है। तू ना भी आता तो भी मैं छूट जाता। तभी bankelal जल्दी से स्वर्णिम रत्न प्राप्त कर ले, अन्यथा तुम मरेगा। और और वहाँ विशालगढ़ में पंचक के प्रभाव से मरेंगे राजा विक्रम सिंह, रानी स्वर्णलता, सेनापति एवं महामंत्री भी। तेरे पास कल सूर्यास्त तक का समय है। बौखलाया बांके पुनः राक्षस फूटी किस्मत के पीछे दौड़ा। इसी धमा चौकड़ी में प्रा, प्रातः हो गई है और अभी तक मुझे स्वर्णिम रत्न नहीं मिला। चल चेतक, राक्षस निकलने ना पाए। सहसा ही चेतक की गति में अंतर आने लगा। चेतक, तेरी गति धीमी क्यों हो गई है? हिन स्वामी, पांव ही नहीं उठ रहे हैं। <laughs> बांके की दृष्टि भूमि पर पड़ी तो वो उछल पड़ा। यहाँ तो दलदल है, तो दलदल में फंस गया है चेतक। भयानक दलदल मुझे अपने भीतर खींच रही है। हिन कोई है, मुझे दलदल से बाहर निकालो। मैं यही सोच रहा था कि राक्षस कहाँ गया, क्योंकि वो नामुराद भी तो इसी ओर आया था। चेतक, दलदल से निकलने की चेष्टा कर, क्योंकि यदि हम भी हम ही दलदल में से नहीं, क्योंकि हम ही दलदल से नहीं निकलें तो राक्षस को कैसे निकालेंगे? वो दलदल में डूब गया तो स्वर्णिम रत्न भी उसके साथ उसके साथ ही साथ हमारे हाथ से निकल जाएगा। मैं तो हिल भी नहीं पा रहा हूँ स्वामी, मुझे निकालो। किंतु मैं क्यों भयभीत हो रहा हूँ? मेरे पास तो स्वर्णिम रत्न है, मुझे कुछ नहीं हो सकता। हम तो डूबते जा रहे हैं, होना पदक की होऊँगा। तभी पिताश्री, छैला के रहते आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। छैला सही समय पर आया है। मैं अभी चेतक को किनारे पर खींच लेता हूँ। मैं समझ गया हूँ कि मैं जब भी हुनप्पा की हूँगा कहता हूँ, कमबख्त छैला मेरी मदद को आ जाता है। <laughs> आपसे ध्यान रखूँगा। बांके सुरक्षित किनारे पर पहुँच चुका था। राक्षस, फूटी किस्मत, तुमने मेरा कहा नहीं माना और एक बार फिर मृत्यु के शिकंजे में फंस गए। इस बार मैं तुम्हें नहीं बचाऊँगा ताकि तुम्हारा ये भ्रम टूट जाए कि स्वर्णिम रत्न के कारण तुम्हारे प्राण बच रहे हैं। यदि ऐसा है तो, तो तुम स्वयं ही बचकर दिखाओ या अपने बचाव के लिए किसी करिश्मे की प्रतीक्षा करो। स्वर्णिम रत्न अवश्य ही मेरे प्राण बचाएगा। मैं तो और डूब गया, मैं तो और भी डूब गया। स्वर्णिम रत्न तो मुझे बचा ही नहीं रहा है। मैं कंधों तक दलदल में फंस गया। अब ये रत्न बचाता क्यों नहीं? अरे ये कौन है? <laughs> मैं तेरी मृत्यु हूँ, तेरा समय पूरा हो गया है। इसका मतलब ये रत्न मुझे नहीं बचाने वाला। bankelal, मुझे बचाओ। तुम ठीक कहते थे, ये रत्न ही मेरी मृत्यु का कारण बन रहा है। <laughs> तो फिर स्वर्णिम रत्न मेरी ओर फेंक दो। राक्षस ने रत्न bankelal की ओर फेंक दिया। तभी <laughs> ये स्वर्णिम रत्न मेरा है और मेरे पास रहेगा। ओ राजा स्वर्ण सिंह, अरे कोई पकड़ो उसे, वो स्वर्णिम रत्न लेकर भाग रहा है। अरे मुझे तो कोई बचाओ। लो ये रस्सी पकड़ लो। ठीक है bankelal. bankelal ने राक्षस को दलदल से बाहर खींच लिया। अरे ये छैला और चेतक कहाँ चले गए? वो ज़रूर राजा स्वर्ण सिंह को पकड़ने गए होंगे। चलो हम भी उनके पीछे चलते हैं। राजा की गर्दन मैं स्वयं अपने हाथों से मरोड़ूंगा। इधर राजा स्वर्ण सिंह घोड़ा दौड़ाता हुआ निकला जा रहा था। <laughs> आखिर स्वर्णिम रत्न पुनः मुझे मिल गया। रुक जाओ। तभी राजा का घोड़ा रुक गया। अरे ये घोड़ा स्वयं क्यों रुक गया? क्योंकि महाराज आप जिस घोड़े पर चढ़े हो वो आपका नहीं बल्कि पिताश्री का घोड़ा चेतक है। मैंने आपको देखते ही घोड़ा बदल दिया था। हुनप्पा हुनप्पा चल दे हैंगे आ। क्या? तभी राजा स्वर्ण सिंह मरने के लिए तैयार हो जाओ। चेतक तुम्हें तुम्हारे राज्य की सीमा से ही बाहर ले आया है।
और यहाँ तुम्हें मेरे हाथों से स्वर्णिम रत्न भी नहीं बचा सकता। नरक जाने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि अपने जीवन में हर समय अपने प्राणों की रक्षा करने के अलावा तुमने कोई दूसरा कार्य नहीं किया है जिससे कि पुण्य तुम्हें स्वर्ग के रूप में प्राप्त हो। नहीं। तभी चेतक ने राजा स्वर्ण सिंह को उछाल दिया। हिंद, उतर मेरी पीठ से। आ! राजा धार से सिर के बल गिरा और उसका माथा पत्थर से टकरा गया। bankelal, ये लो स्वर्णिम रत्न, मैं तुम्हें देता हूँ। जीवन के अंत में ये एक अच्छा कार्य करने पर शायद मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो। आह, ये तो तुमने अकलमंदी का कार्य किया है राजा। सिर में लगी चोट से राजा स्वर्ण सिंह की मृत्यु हो गई। bankelal, इसकी आत्मा को यमराज के पास पहुंचाकर अब मैं तुरंत विशालगढ़ पहुंचूंगी ताकि उन चारों की आत्माएं भी ला सकूं। ये तो मेरी गर्दन मरोड़ मरोड़ने से पहले ही मर गया। सहसा पंचक प्रकट हुआ। <laughs> स से स्वर्णिम रत्न प्राप्त करके तुमने तो उसके प, प, प से प्रभाव अप, प्रभाव से अपने प्राण बचा लिए। ब, ब, ब से bankelal, किंतु शेष चार के प्राण तभी बचेंगे जब त से तुम सभी रत्नों को यज्ञ स्थल तक पहुंचा दोगे और पंचक प्रभाव समाप्ति का समय स, स से सूर्यास्त के साथ ही समाप्त हो जाएगा, जबकि तुम्हें विशालगढ़ पहुंचने में लगेंगे तीन दिन। भाग चेतक, अब स्वामी को कैसे समझाऊं कि मैं कितनी भी तेज दौड़ लूं किंतु सूर्यास्त तक विशालगढ़ नहीं पहुंच सकता। <laughs> bankelal के कारण ही बच सके हैं मेरे प्राण। मैं दुआ करता हूं कि bankelal समय से पहले विशालगढ़ पहुंच जाए। वो मारा पापड़ वाले को, मुझे कौन सा उन चारों के प्राण बचाने हैं, मेरे तो बच गए। इस बार तो मोटे मुच्छड़ को पंचक एवं मृत्यु से कोई नहीं बचा सकता। चलो मेरा नाम भी नहीं लगेगा, क्योंकि मैं तो पूरी ताकत से घोड़ा दौड़ा रहा हूँ विशालगढ़ पहुँचने के लिए। चेतक भाग और तेज भाग। विशालगढ़ में सूर्यास्त पर लगी थी सबकी निगाहें। सूर्यास्त होने को है और bankelal अभी तक नहीं आया अनमोल रत्न लेकर। वो तो अभी आधे रास्ते में ही वो तो अभी आधे रास्ते में भी नहीं पहुंचा होगा, और मैं तो आ भी गई महान पंचक के आदेश पर तुम्हारी आत्माएं ले जाने। इसी इसी क्षण से तुम्हारी मृत्यु का योग आरंभ होता है। ठहरो, bankelal आ पहुंचा है। नहीं, ये नहीं हो सकता, मेरी आंखें मुझे धोखा नहीं दे सकती, ये तो मोटा मुच्छड़ ही है। तो क्या मैं विशालगढ़ आ पहुंचा हूँ? पिताश्री, हम सूर्यास्त से पूर्व विशालगढ़ आ पहुंचे, अब घोड़े से नीचे उतरो। ये तो छैला की आवाज़ है। <laughs> हाँ, जब आपने कहा वो मारा पापड़ वाले को तो मैं आ गया था। मैंने सोचा चलो अब आ ही गया हूँ तो आपके घोड़े की गति बढ़ाकर आपको तुरंत विशालगढ़ ही पहुँचा दूँ। आखिर आपके प्रति मेरा भी तो कुछ कर्तव्य बनता है।
बेटा गर्ग, मैंने क्यों बोला वो मारा पापड़ वाले को, ये कमबख्त मेरे क्या क्या बोलने पर आ जाता है। बोलो bankelal की जय। कृपया अब मुझे आज्ञा दें, क्योंकि मेरी इच्छा भी पूर्ण हो गई है और आपका अभियान भी, और फिर आना जाना और फिर आना जाना तो लगा ही रहेगा, किंतु पुत्र कुछ दिन तो रुको। आ, आपने मुझे पुत्र कहा, ये शब्द सुनने के लिए तो मेरे कान तरस गए थे। <laughs> पिताश्री अब मुझे तुरंत जाना होगा। सुखी रहो पुत्र। bankelal, शीघ्रता से पांचों रत्न पुरोहित जी को दे दो। लीजिए पुरोहित जी अनमोल रत्न। सत्यानाश हो तेरा छैला, अब panchak का प्रभाव हट जाएगा। मृत्यु panchak के साथ वापस लौट गई। भविष्य में प से panchak को कभी मत भूलना। यज्ञ के पश्चात सभी रत्न भी यथास्थान पहुंच गए। बोलो bankelal की जय। bankelal का bankelal दे पुच्ची, बड़े दिन हो गए हैं। बेड़ा बेड़ा गर्क। <laughs> और इसी के साथ ये कहानी यहीं पे समाप्त होती है। तो चलिए इसके कुछ एडवर्टाइजिंग को हम देख लेते हैं। पूरे राजनगर में हंगामा मचा रखा है। कौन है ये टोपी चंद जासूस? rajcomics में फाइटर टोट्स अब एक नए रूप में। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। और हाँ, इस कॉमिक्स को पढ़ने में काफ़ी परेशानी हुई है, यहाँ पर स्क्रॉल नहीं हो पा रहे थे, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है स्क्रॉल भी नहीं हो पा रहे थे, देख रहे हैं यहाँ कट कट जा रहे हैं यहाँ पे। तो इसको एडजस्ट करने में और इसको पढ़ने में बहुत ही परेशानी हो रही थी। तो जैसे तैसे मैंने इसको पढ़ा। तो अग-, अगर आपको मेरा काम पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। तो मिलते हैं आपसे किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।